कि दोस्तों हर्शदा मैडम ने बहुत ही अच्छा सवाल पूचा है जो शायद हो सकता है जितने भी हमारे दोस्त है जिन्होंने पी डबली में रेजिस्टेशन किया होगा तो आपके मन में एक बार जरूर आया होगा कि अगर मुझे यह लाइसन कैंसल करना है या फिर सरेंड करना चाहिए मान लीजे आपने लाइसन अभी प्रिपेर कर लिया है पिर वो चाहिए जट पी का हो फिर फिर किसी भी को ठीक है उसकेस में अगर आपने लिखके नहीं दिया है आपके डिपार्मेंट को कि अगर मैं किसी जॉब पर जाता हूँ या फिर गवर्मेंट जाव और प्राइवेड जॉब या थो घुट की विजस्में अगर मैं रहता हूं तो मुझे मेरा लाइसन केंसल करने की जवरत है या नहीं अगर यह मेंशन आप नहीं किया है यह फिर नहीं दिया है तो उस केसे में आपको कोई जरूरत नहीं है कि कि आपको आपका लाइस ने पीड़ोडी का या फिर कोई भी किसी भी डिपार्मेंट का वो कैंसल या फिर सरेंडर करने के आपको बिल्कुल भी जुरूरत नहीं है ठीक है यह सबसे पहला पॉइंट रहा है कि अगर आपने रिटन में कुछ नहीं दिया है डिपार्मेंट को लाइसन कैंसलेशन या फिर सरेंडर के रिलेटेट तो फिर आपको लाइसन कैंसल करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है ठीक है अब यहाँ पर और एक केस ऐसे हैं मान लीजे आपने रिटन में दिया है कि हाँ आपको अगर कोई जॉब लगता है या फिर गवर्मेंट जॉब करना पड़ेंगा तो देखिए दूस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दू कि अगर आपको लगता है कि जौब पर थोड़ा सा भी डाउट है कि हो सकता है कि कल जाकर यह जॉब मुझे छोड़ना पड़े तो उस-केस में मैं कहूंगा कि आप थोड़ा सा रिस्क ले लीजिए और उसकेस में आपके लाइसन को किसी भी तरह से सरेंडर या कैंसल मत कीजिए क्योंकि कैसा है आपने जो लाइसन बना है उसमें बहुत ज्यादा टाइम गया है और मिनीमम तो उसकेस में लाइसन कैंसल कर देना हो सकता है आपके लिए थोड़ा अच्छा डिसीजन नहीं होगा ठीक है अब लाइसन कप कैंसल करना यह वह मैं सिच्यूशन आपको बताता हूं देखिए यह सब तो चीज़े हो गई कि अगर आपका प्राइवेट जॉब है आपके पास यह ठीक है आपकी मतलब लाइफ टाइम आप इसी जॉब के पर काम करने वाले हो आपको आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है या फिर आपको यह जॉब आपसे कोई चीन नहीं सकता यह अगर आपको हंड़ेट परसेंट अशूरंस है तो हाँ उस केस में अगर आपने रि आमने य सरेंड़ करना ही है अपका इस फिर आपको आपको आहां पलत आहन अपने रिटर्मेमारणेट लिए ह две की peł पर रहा है उसमें दो आउसनी नार्मल प्रक्ट कला एक हो एक बात अगर बाट बाजो चोड़ दे अगर ढवर तो उस केस में डिपार्मेंट आपको क्यों वह सुविदा दे जो एक नॉर्मल कॉंट्रक्टर को देनी चाहिए इसलिए अगर आप गवर्मेंट जॉब लगती है तो फिर आपको मेंडेटरी है कि यह लाइसन आपको स्रेंडर करना ही पड़ेंगा यह लाइसन आपको कैंसल क कोई बहुत डिफिकल्ट प्रोसीजर नहीं है सिंपल आपको क्या करना है डिस्क्रिप्शन में मैं एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट दूंगा उसमें आप आपका सिब जो डिपार्मेंट है डिवीजन है और आपका नाम है वो सब एडिट कर दिजे आप यह डिपार्मेंट मे रहा हूँ या फिर कौन सा रेफरेंस है बेसिकली रेफरेंस में आपका अपका अटेच कर सकते हो और साथी साथ जो आपका जॉइनिंग लेटर होगा गवर्मेंट जॉब के लिए वह भी आप उसमें अटेच कर सकते हो ठीक है यह बात होगी अब देखिए यह बहुत को यह सब एक है उसका रीजन यह है कि तो रीज़ेशन और में में और में किसी डिपार्मेंट में रोज ऑत वह सभी प्रोसेजर आपको फॉलो करने पड़ेंगी बस एक बात का ध्यान रखना कि यह जो कैंसलेशन प्रोसेजर इसमें आपको किसी भी तरह की पैसे देने की ज़रूरत नहीं है ठीक है आपके पास एक औप साफ हमें का यह अचान्सेजर ओगेंगे आपको इसमेर्ट की चैंसेफ एक ओपिए्पैसफुी आजाएगे कि हां हमने जो लाइसन है वो सरेंडर कर दिया और कुछ दिन बाद हो सकता है आपके एड्रेस पर पोस्टल एड्रेस पर आपको यह सर्टिफिकेट भी मिल जाए कि आपका जो लाइसन हो कैंसल हो चुका है देखे आपको जब यह अप्लिकेशन आप सब्मेंट कर देंगे और एक इंपोर्डन बात कहना चाहूंगा कि जो मैंने इंफॉर्मेशन बताइए बेसिकली यह हो सकता है टाइम के साथ प्लेस के साथ चेंज हो सकती हाला कि ज्यादा चेंजिस नहीं आएंगी इसलिए आपको अगर लाइसन आपको कैंसल करना है तो सबसे पहले आप आपके ड किया जाएंगा कि किस तरह से आपको एक्चुली उस डिवीजन के लिए लाइसन केंसलेक्शन की प्रोसीजर कम्लेट करनी है थैंक यू दोस्तों अगर आप सिवल एंजिनेरिंग स्टूडन्ट हो या फिर सिवल एंजिनेरिंग में आपका इंट्रेस्ट है तो हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और हाँ बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें